तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेने के बाद में यहाँ पर आपको दोस्तों अपना यूट्यूब चैनल लॉगिन कर लेना है। देन आपको यहाँ पर थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसे दोस्तों डेस्कटॉप साइट पर ओपन कर लेना है, ठीक है। देन आपको यहाँ पर दोस्तों शो हो रहा होगा प्रोफाइल का ऑप्शन, ठीक है, इस पर क्लिक करना है और योर चैनल पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने ओपन होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको दिख रहा होगा चैनल कंटेंट का ऑप्शन, ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जिस भी वीडियो में आप अपना subtitles देना चाहते हो या लगाना चाहते हो उस पर आपको क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पर पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ये देखिए वीडियो डिटेल्स का, जहाँ पर आप सभी टाइटल्स, डिस्क्रिप्शन वगैरह देते हो। जब आप नीचे आओगे दोस्तों तो साइड में आपको यहाँ पर एंड स्क्रीन का ऑप्शन, कार्ड्स का ऑप्शन मिल जाएगा और इसी के ऊपर दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रहा है subtitles का ऑप्शन दिया हुआ है, जो कि mobile यूज़र्स के लिए यूट्यूब ने अभी ये अपडेट निकाला हुआ है और ये जोड़ दिया गया है दोस्तों। अब आपको क्या करना है, subtitles देने के लिए subtitles पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और साइड में आपको यहाँ पर दोस्तों वीडियो दिखने लगेगा। और ये देखिए दोस्तों मैंने subtitles दिया हुआ है, यहाँ पर आपको अभी शो हो रहा होगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों साइड में आपको कैप्शन का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ से आप कैप्शन दे सकते हो। जैसे ही आप प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो ये अभी आपको यहाँ पर बॉक्स वगैरह दिख रहे हैं, जिनमें मैंने अलग-अलग subtitles दिए हुए हैं। सेकंड कितने, जितने भी सेकंड से लेके जितने भी सेकंड तक देना चाहते हैं, ठीक है। जैसे मैंने जीरो सेकंड से लेके तीन सेकंड के बीच में जो भी मैंने बोला है वो मैंने यहाँ पर दे दिया है। देन उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर प्लस का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करोगे तो ये बॉक्स वगैरह ऐड हो जाएंगे, ठीक है। ये जैसे इस तरह से, ठीक है। तो आप यहाँ पर subtitles दे सकते हो और डिलीट करना चाहते हो तो इस पर डिलीट कर लोगे तो डिलीट हो जाएगा। देन यहाँ नीचे आओगे तो देखिए दोस्तों ये दस सेकंड से लेके चौदह सेकंड के बीच में मैंने जो बोला है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये subtitles आप यहाँ पर कुछ इस तरह से ऐड कर सकते हो दोस्तों। देन दोस्तों आपको यहाँ पर डन का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर, कर दोगे तो आपका subtitles लग जाएगा दोस्तों। subtitles लगाने से दोस्तों हमारे वीडियो की रीच भी बढ़ती है और हमारे चैनल के ग्रो होने में भी मदद करता है दोस्तों। इसलिए हमें दोस्तों subtitles ज़रूर लगाना चाहिए। दोस्तों बड़ी बात तो ये है, हमारा जो वीडियो है यदि हम इंग्लिश में बोल रहे हैं दोस्तों तो हम उसे hindi में कन्वर्ट करके भी दोस्तों यहाँ पर subtitles लगा सकते हैं, ताकि दोस्तों यदि कोई भी हमारे चैनल पर या हमारे वीडियो को देखे दोस्तों, यदि उसे इंग्लिश नहीं आती है और यदि हमने hindi में subtitles.
लगाए हुए हैं तो वो उसे पढ़ के दोस्तों समझ सकता है कि हम क्या बोल रहे हैं दोस्तों। हम अलग-अलग लैंग्वेजेस में दोस्तों subtitles अलग-अलग भाषा में लगा सकते हैं, इससे सामने वाले को इम्प्रेशन जाता है दोस्तों और हमारे वीडियो की रीच भी बढ़ती है। और सामने वाला हम क्या बोल रहे हैं दोस्तों यदि उसे समझ में नहीं आता है और हमने subtitles लगाए हुए हैं तो वो पढ़ के समझ सकता है दोस्तों कि हम क्या बोल रहे हैं। ठीक है, तो subtitles ज़रूर लगाइए दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। ठीक है, I hope दोस्तों आपको subtitles लगाना आ गया होगा कि कैसे लगाते हैं। और दोस्तों यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को, एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। और यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। सो टेक केयर दोस्तों, keep supporting, keep loving, bye.